Dipa knitting channel में मैं आज आपको side pocket का design लेकर आई हूँ। ये बनाना बहुत ही इजी है और आप जेंट्स लेडीज बेबी का किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये पॉकेट बनाना मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, जिसकी वजह से किसी भी डिजाइन डालकर आप आराम से बना सकते हैं। आइए देखते हैं ये सुंदर सा पॉकेट आपको किस तरीके से बनानी है। मैं स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ, जिसकी वजह से आप आराम से किसी भी साइज में बना सकते हैं। साइज का हिसाब से फंदे कम बेसी करा सकते हैं। देखिए मैं इतनी बीन चुकी हूँ, ये बॉर्डर है और इधर बटन पट्टी। इस तरीके से आप जितनी फंदे लेकर भी ये पॉकेट बना सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से इतनी बिनने के बाद इसका ऊपर मैं बिनने के तरीके बता रही हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, देखिए एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, इस तरीके से मैं ये बॉर्डर बनाकर आ रही हूँ। एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। अब देखिए ये एक फंदा है बॉर्डर का, इससे भी हम बिनेंगे। अब देखिए ये बॉर्डर का फंदे पूरी होने के बाद अब इधर से आप डिजाइन डालकर बना सकते हैं। ये मैं सिंपल प्लेन बना रही हूँ, जिसकी वजह से आप आराम से सीख सके इसलिए। अब देखिए मैं सारी सीधी सीधी बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट का फंदे भी सीधी बिनाई। अब देखिए इसकी बैक साइड, अब देखिए इसका बैक साइड से मैं उल्टी बिनाई बिन रही हूँ। आपका डिजाइन जैसा है उसा बिन सकते हैं। अब देखिए मैं सारी इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। इधर बॉर्डर है, बॉर्डर में एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा, लास्ट का एक फंदा उल्टा। इस तरीके से मैं बॉर्डर बना रही हूँ। अब देखिए इसकी सीधी साइड से ये हमारा बटन पट्टी के लिए है और इस तरीके से किसी भी डिजाइन डालकर बटन पट्टी बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से यहाँ तक बटन पट्टी का है। इतनी बिनने के बाद इधर से आपको डिजाइन डालते हुए बिनना है। मेरे डिजाइन का अनुसार सीधी सीधी है, इसलिए मैं इस तरीके से बिन रही हूँ। आप जो मर्जी डिजाइन डालकर बना सकते हैं इसका ऊपर। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनती हूँ। अब देखिए इतनी बीन चुकी हूँ इसका ऊपर। अब इतनी बीनने के बाद इसका ऊपर side pocket के लिए आपको थोड़ी अलग से बीनने हैं। अब देखिए इधर से हम बटन पट्टी का फंदा बीनेंगे। देखिए एक, दो, धागे पीछे एक बिना बिना तीन, और ये चार, धागे पीछे पाँच, धागा अपनी ओर छः। इस तरीके से छः फंदे लेकर ये बटन पट्टी के लिए बना रही हूँ। या आप फंदे कम बेसी करा सकते हैं बटन पट्टी में। अब देखिए इधर से आपको जिस तरह का आपका डिजाइन है उसी बात को रिपीट करते हुए बीनने हैं। अब देखिए मैं इतनी बीन चुकी हूँ।
बाकी का नौ फंदे में दूसरी में लगा कर रखने वाली हूँ। देखिए इस तरीके से आप किसी भी चीज़ में लगा कर रख सकते हैं, जिसकी वजह से हम बाद में बीन सके, इसलिए मैं इस तरीके से रख रही हूँ। देखिए इधर मेरा नौ फंदे हैं, मैं एक एक करते हुए सारी चढ़ाती हूँ। अब देखिए इस तरीके से आप साइज का हिसाब से कम बेसी फंदे इस तरीके से गांठ लगाकर रख सकते हैं। अगर आप बड़े के लिए बना रहे हैं तो बीस से ऊपर फंदे रखकर इस तरीके से गांठ लगाइए। अब देखिए इसकी बैक साइड से फिर हम बिनेंगे। फर्स्ट फंदा बिना बिना, बाकी का फंदे उल्टी बिनाई, मतलब जिस तरह का आपका डिजाइन है उसी तरीके से बिन सकते हैं बैक साइड में। अब देखिए बैक साइड बिनने के बाद इधर हमारा बॉर्डर आता है, एक सीधी एक उल्टी का। मैं इसी तरीके से एक सीधी एक उल्टी बुनते हुए बटन पट्टी के लिए बॉर्डर बिनती हूँ। या आप आपका हिसाब से डिजाइन डालकर बना सकते हैं। अब देखिए इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर बॉर्डर के फंदे में आपको बॉर्डर डिजाइन बनानी है। बॉर्डर में मैं छह फंदे रखकर बना रही हूँ। ये भी आप फंदे कम बेसी कराकर sweater बना सकते हैं। अब देखिए इसका ऊपर आपको डिजाइन शुरू करने हैं। अब देखिए मैं इस तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट में आपको एक फंदा छोड़ना है और इधर से आपको पलटते हुए बिनने हैं। मतलब सीधी साइड से हम एक फंदे छोड़ते हुए इसकी रॉन्ग साइड से बिनेंगे। फर्स्ट फंदा बिना बिना बाकी का फंदे उल्टे बिनाए, इस तरीके से बीनने हैं। इस तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट का फंदे उल्टी बिने। इस तरीके से बैक साइड से बिनने के बाद अब देखिए इसकी सीधी साइड, सीधी साइड में आपको बॉर्डर में बॉर्डर डिजाइन बनानी है। एक उल्टा एक बिना बिना एक उल्टा धागे पीछे एक बिना बिना धागा अपनी ओर एक उल्टा, इस तरीके से मेरा बटन पट्टी का डिजाइन है। और इधर आप कोई भी डिजाइन डाल सकते हैं। मेरा सीधा सीधा का है इसलिए मैं सीधी सीधी बीन रही हूँ। मैं सारी इसी तरीके से सीधी सीधी बीनते हुए बनाती हूँ। आपको भी इसी तरीके से डिजाइन डालते हुए बनानी है। अब देखिए मैं सारी इसी तरीके से बीनने के बाद लास्ट में एक फंदे छोड़ते हुए बीनती हूँ। देखिए इस तरीके से आपको सीधी सीधी बीनने हैं सारी फंदे। और सारी फंदे बीनने के बाद लास्ट का एक फंदे छोड़ना है। देखिए इस तरीके से लास्ट का एक फंदे छोड़कर इधर से फिर पलटकर आपको बीनने हैं।
आपका डिजाइन कोई भी हो, आप इसी तरीके से बीनने हैं। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना बाकी का फंदे उल्टे बिनाई। मेरा डिजाइन का अनुसार उल्टी बिनाई है, इसलिए मैं उल्टी बिनाई बिन रही हूँ। आपका डिजाइन अनुसार उल्टी साइड में किस तरीके से उसी तरीके से बीन सकते हैं। देखिए ये बॉर्डर का है, एक सीधी एक उल्टी बीनते हुए मैं बनाती हूँ। अब देखिए लास्ट में एक फंदे बाकी है, इसको आपको उल्टी बिनाई बीनने हैं। सीधी साइड से मैं डिजाइन बीन चुकी हूँ, बाकी मैं आपको इस तरीके से सीधी सीधी बीनने हैं। देखिए इस तरीके से बीनते हुए अभी मैं लास्ट में आ रही हूँ। फिर लास्ट में आपको एक फंदे छोड़ना है। देखिए इस तरीके से, और इधर से पलटते हुए आपको बीनने हैं। इसी बात को रिपीट करनी है। इसका ऊपर मैं सारी इसी तरीके से बीनती हूँ, आप भी इसी तरीके से फंदे छोड़ते हुए इसका ऊपर बनाइएगा। सीधी साइड से आपको फंदे छोड़ना है और बैक साइड से आपको जिस तरह का आपका डिजाइन है उसी बात को रिपीट करते हुए बीनने हैं। और बॉर्डर में जिस तरह का आपका बॉर्डर डिजाइन है उसी बात को रिपीट करते हुए बटन पट्टी का बॉर्डर बना सकते हैं। अब देखिए एक सीधा और एक उल्टा इस तरीके से मेरा बॉर्डर है, इसलिए मैं इसी तरीके से बीन रही हूँ। इस तरीके से मैं सीधी साइड से एक एक फंदे छोड़ते हुए बना रही हूँ। अब देखिए इसकी इसी तरीके से बिनाई बीनने हैं। अब देखिए इतनी बिनाई बीन चुकी हूँ। अब इतनी होने के बाद ये आपको किस तरीके से बनानी है मैं फिर दिखाने जा रही हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना उतारना है, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा बिना बिनाई। इसी तरीके से मैं ये छह फंदे में बॉर्डर डिजाइन बना रही हूँ। देखिए ये लास्ट का फंदा है, इसको आपको उल्टी बिनाई बीनने हैं। अब इधर से देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः। अब देखिए फंदे छोड़ते हुए मैं इधर छः फंदे रहने तक बीन रही हूँ और ये फंदे मैं कितनी छोड़ रही हूँ ये मैं दिखाने जा रही हूँ। इस तरीके से आपको हाथ अंदर और नीचे करनी है, जिसकी वजह से आसानी से निकाल और डाल सके। अब देखिए इधर से हम बॉर्डर डिजाइन बनाएंगे। बॉर्डर डिजाइन बनाने के लिए देखिए ये वाला लेना है, फिर नीडल में चढ़ानी है और सीधी बिनाई बीनने है। देखिए इस तरीके से सारी फंदे आपको बीनने हैं। इसका नीचे का धागा है ये लेना है, फिर आपको सीधी बिनाई बीनने है। इसी तरीके से सारी फंदे बीनेंगे। इधर होल आ रहा है, ये बीनने के बाद छुप जाता है। अब देखिए इसी तरीके से मैं बना रही हूँ। देखिए ये लेना है, फिर नीडल में चढ़ानी है, फिर सीधी बीनने है। इसी तरीके से आपको बनाते जाना है। देखिए ये वाला लेना है और फिर नीडल में चढ़ानी है, फिर सीधी बिनाई बीननी है, फिर ये सीधी बिनाई। अब देखिए इसी तरीके से आपको सारी फंदे बीनने हैं।
अब देखिए इधर का ये धागा लेना है, फिर नीडल में चढ़ानी है, फिर सीधी बिनाई बीनने हैं और लास्ट में एक फंदे हैं, इसको भी आपको बीनने हैं। देखिए इस तरीके से सीधी बिनाई बीनते हुए अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब इतनी बीनने के बाद इधर का लास्ट का एक फंदे उठानी है, जिसकी वजह से इधर होल ना आए, इसलिए इस तरीके से उठानी है और फिर दूसरी साइड पलटनी है। फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर। अब देखिए एक फंदा उल्टा बिनाई, देखिए ये सीधी वाला उल्टी बिनाई बिनने है बैक साइड से धागे पीछे। जो हम फंदे बढ़ाए थे वो वाला फंदा सीधा बिनाई बिनने हैं, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई। देखिए इस तरीके से सीधी में सीधी उल्टी में उल्टी बनाते हुए बीनने हैं। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, इसी तरीके से आपको बनानी है। इस तरीके से बुनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागा पीछे एक फंदा सीधा बिनाई। मतलब बाकी का छह फंदे और बॉर्डर का फंदे बाकी रहने के बाद इधर से आपको पलटते हुए बीनने हैं। अब देखिए इधर से आपको ये फंदे छोड़कर इधर से फिर आपको बॉर्डर डिजाइन बनानी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए आपको बीनने हैं। मतलब जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बीनते हुए आपको पूरी करनी है। अब देखिए एक फंदा उल्टा बिनाई, एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, इसी तरीके से आपको बनानी है। इस तरीके से बनाते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर, लास्ट का एक फंदे उल्टी बिनाई। इस तरीके से आपको बनानी है। मैं इसका ऊपर इसी बात को रिपीट करते हुए बीनती हूँ। अब देखिए इस तरीके से मैं बैक साइड से इतनी बीन रही हूँ। अब देखिए इसकी सीधी साइड से, सीधी साइड से आपको इतनी बीनने के बाद फंदे बंद करनी है। एक फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टी बिनाई, फिर पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरानी है। मतलब सीधी फंदे सीधी बिनने हैं और फंदे बाइंड अप करनी है। धागा अपनी ओर, उल्टी फंदे उल्टी बिनकर फंदे बाइंड अप करनी है। इसी तरीके से बनाएंगे इसका ऊपर। अब देखिए सीधी फंदे सीधी बिनते हुए बंद कर रही हूँ और उल्टी फंदे उल्टी बिनकर बंद कर रही हूँ। आप भी इसी तरीके से बंद करिएगा। एक फंदे सीधी बिनाई, पीछे का फंदा इसी के ऊपर से गिरानी है।
फिर धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, पीछे का फंदा इसी का ऊपर से गिरानी है। देखिए अब देखिए फंदे बंद करने के बाद ये धागा मैं कट कर रही हूँ। अब देखिए कट करने के बाद इसको गांठ लगाकर रखना है। अब इस तरीके से बनने के बाद अब इसकी बैक साइड से बनाएंगे। देखिए इसका सीधे का, इसका सीधे का ये वाला उठानी है और ये देख रहे हैं ऊपर की ओर है, ये आपको एक एक करते हुए उठानी है। मैं सारी इसी तरीके से एक एक करते हुए उठाती हूँ। अब देखिए इस तरीके से धागा लगानी है और धागा लगाने के बाद देख रहे हैं ये ऊपर का ओर, ये आपको एक एक करते हुए फंदे उठानी है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये वाले मैं उठा रही हूँ, इस तरीके से उठानी है। फिर देखिए इसी तरीके से हम धागा लग करते हुए उठाएंगे फंदे। मैं सारी एक एक करते हुए इसी तरीके से फंदे उठाती हूँ बॉर्डर तक। अब इस तरीके से आपको बॉर्डर तक फंदे उठानी है और इसका दूसरी साइड से फिर आपको बीनने हैं। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे ये हमारा सीधी साइड है, इसलिए हम सीधी सीधी बीनेंगे। देखिए मैं सारी इसी तरीके से सीधी सीधी बीनती हूँ, आप भी इसी तरीके से बनाइएगा। इसका ऊपर मैं सारी इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बीनती हूँ। इस तरीके से बीनते हुए अभी मैं लास्ट में आ रही हूँ। देखिए ये सारी फंदे इसी तरीके से सीधी सीधी बीनने हैं और लास्ट का एक फंदे भी सीधी बिनाई बीनने हैं। देखिए अब इसकी बैक साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना बाकी का फंदे उल्टी बिनाई। देखिए इस तरीके से उल्टी बुनकर बनानी है। अब देखिए इसी तरीके से आपको बीनने हैं, सीधी साइड से सीधी बिनाई और उल्टी साइड से उल्टी बिनाई बीनते हुए यहाँ तक बनानी है। यहाँ बनाने के बाद बाकी भी हम जोड़कर इसका ऊपर बीनेंगे। अब देखिए मैं सारी इसी तरीके से बीनती हूँ, इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए इधर मैं पांच डिजाइन बना रही हूँ, एक दो तीन चार पाँच, और इधर भी पांच डिजाइन बन चुका है, एक दो तीन चार पाँच। इस तरीके से बनने के बाद ये जो धागा है ये निकालनी है। देखिए मैं निकालती हूँ और निकालने के बाद आपको सलाई में चढ़ानी है। अब देखिए सलाई लगाने के बाद इधर से आपको डिजाइन डालते हुए बनानी है, मतलब इधर से आपको फिर से डिजाइन रिपीट करते हुए बीनने हैं। अब देखिए मैं सारी इसी तरीके से सीधी सीधी बीनती हूँ, मतलब ये आप कोई भी डिजाइन डालकर बना सकते हैं और ये ऊपर की ओर आता है इसलिए आपको डिजाइन डालते हुए बनानी है, मतलब ये इस तरीके से आता है।
अब देखिए इसी तरीके से इसका ऊपर बीनते जाना है। अब देखिए इसका ऊपर आपको नौ फंदे में डिजाइन डालते हुए बीनने हैं और जिस तरह का डिजाइन है उसी हिसाब से आपको बैक साइड बीनने हैं और दो दो फंदे आपको बढ़ाते जाना है डिजाइन बढ़ाते हुए। अब देखिए मैं इतनी बीन चुकी हूँ, ये इस तरीके से आता है और इस साइड में आप डिजाइन डालकर बना सकते हैं। एक एक फंदे में आप डिजाइन बढ़ाते हुए बीनने हैं, जिसकी वजह से इस साइड में डिजाइन बनकर आता है। और ये इस तरीके से होने के बाद अब बैक साइड से पलटनी है। बैक साइड से आपको उल्टी बिनाई बीनने हैं, मतलब जिस तरह का आपका डिजाइन है उसी बात को रिपीट कर सकते हैं। अब देखिए मैं सारी इसी तरीके से बीनती हूँ। अब देखिए ये एक दो तीन चार पाँच फंदे बाकी हैं। इधर भी बॉर्डर बीनने के बाद पांच फंदे बाकी हैं, एक दो तीन चार पाँच। इसी में आपको कनेक्ट करते हुए जोड़ाई करनी है। जोड़ाई हम दो फंदे एक साथ दो का एक बीनते हुए बनाएंगे। देखिए इस तरीके से, और दो फंदे एक साथ सिलाई से बाहर निकालना है। अब देखिए ये लेना है और ये लेना है और दो फंदे एक साथ बीनने हैं और दोनों फंदे सिलाई से बाहर निकालना है। इसी बात को रिपीट करते हुए जोड़ाई करनी है। मैं सारी इसी तरीके से जोड़ाई करती हूँ। अब देखिए लास्ट में हमारा एक फंदे बाकी है, इसमें भी हम इसी तरीके से जोड़ाई करेंगे, दो फंदे एक साथ बीनते हुए। अब देखिए इधर से हमारा बॉर्डर शुरू होता है, इसमें आपको बॉर्डर बीनने है। एक फंदे सीधी बिनाई, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधी बिनाई, इसी तरीके से इसी बात। अब देखिए लास्ट का फंदा है, इसको आपको उल्टी बिनाई बीनने हैं और ये आपको सिल कर जोड़ाई करनी है ये वाला हिस्सा। और देखिए इसकी सीधी साइड से ये पकड़ इस तरीके से बनकर आ रहा है। और इतनी बनने के बाद इसका ऊपर आपको थोड़ी बीननी है ये सिलाई करने के लिए। ये सिलाई किस तरीके से करनी है फिर से देखिए। अब देखिए इसमें मैं थोड़ी और बीन रही हूँ। अब देखिए बॉर्डर में आपको बॉर्डर डिजाइन डालना है, एक सीधी एक उल्टी बीनते हुए, एक उल्टी एक बिना बिना धागा अपनी ओर, एक उल्टा धागे पीछे एक बिना बिना धागा अपनी ओर, ये उल्टा, इस तरीके से बॉर्डर डिजाइन बनानी है। अब देखिए इधर से आपको पैटर्न डालते हुए बीनने, ये मैं सिंपल बना रही हूँ इसलिए मैं सारी सीधी सीधी बीनते हुए बना रही हूँ। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी बीनती हूँ। अब देखिए इस तरीके से बीनते हुए अभी मैं इसकी लास्ट में आ रही हूँ। देखिए लास्ट का फंदा है, इसको सीधी बिनाई, ये इस तरीके से आ रहा है। मतलब ये मैं इसका ऊपर ये सिलने के लिए बिनाई बीन रही हूँ और ये सिलकर आपको जोड़ाई करनी है और ये इस तरीके से बनकर आता है।
अब इस तरीके से बीनने के बाद इसके बैक साइड से फिर बीनती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना बाकी का फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए इस तरीके से बीनते हुए मैं पूरी सिलाई बीन चुकी हूँ। अब देखिए ये इस तरीके से आ रहा है, इसको आपको सिलकर जोड़ाई करनी है और ये जो हिस्सा है इधर भी आपको सिलकर जोड़ाई करनी है। अब देखिए ये इस तरीके से मुड़ते हुए आपको सिलाई करनी है। देखिए इस तरीके से। अब इधर से सुई से आपको सिलाई करनी है। अब देखिए मैं ये सिलाई कर चुकी हूँ इस तरीके से। अब देखिए इधर साइड भी आपको सिलकर जोड़ाई करनी है। देखिए इस तरीके से सिलनी है। इधर का ये वाला लेना है और इधर का एक लेना है। देखिए इस तरीके से। और फिर इसी बात को रिपीट करते हुए आपको सिलना है। मैं इसी तरीके से सिलती हूँ। अब देखिए ये सिलते हुए यहाँ तक जोड़ाई करनी है आपको। ये इस तरीके से बनकर आता है। मैं एक बार इसमें भी कनेक्ट कर रही हूँ, जिसकी वजह से ये बहुत सुंदर नज़र आए, इसलिए। अब देखिए इसका बैक साइड में आपको ये धागा लक लगानी है। देखिए इस तरीके से धागा गांठ लगाएंगे एक बार। ये दोनों धागा लेकर आपको गांठ लगानी है। अब देखिए ये धागा मैं कट कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये side pocket बनकर रेडी है। ये इस तरीके से आता है और ये sweater में डालने के बाद इस तरह का नज़र आता है। आज का ये पॉकेट बनाने का तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में, तब तक के लिए Dipa knitting चैनल धन्यवाद।